इतने सारे oscar थी ना गाइस वो सब मैं यहाँ पे रखी हूँ। ये थ्री डी प्रिंट मैंने अभी अभी लगाई, ठीक है, और भी है, उसको मैं लगाऊँगी। और यहाँ पे बाकी hey guys welcome back to YouTube channel blogs of Subho Rajo की और एक वीडियो लेकर मैं राजू आप लोगों के सामने आ चुकी हूँ। तो गाइस आज की वीडियो मैंने हिंदी में करने की फैसला की है because uh, मेरी बहुत सारे दोस्त हैं जिनको बंगाली समझ नहीं आता और वो कमेंट करके बताते हैं कि हिंदी में वीडियो करने की। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो अगर मैं हिंदी में कर सकती हूँ तो फिर आ, बात इसके बाद जो वीडियो आएगा तो मैं हिंदी में ही करूँगी because मेरे जो बंगाली फ्रेंड है वो तो अच्छे से हिंदी समझ लेंगे। जिनको बोलना आता है वो हिंदी बहुत अच्छे से समझ लेते हैं। इसलिए मैं ये फैसला ले चुकी हूँ। और अगर अगर मैं हिंदी में कर सकती हूँ तो। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आप लोगों के सामने मैं उल्टा सीधा कुछ बोलूँ तो प्लीज़ एडजस्ट कर लेना because ये मेरा पहला हिंदी वीडियो है, ठीक है? तुम लोगों को मैं दिखाने जा रही हूँ कि मेरा पूरा सेटअप ही मैं चेंज कर लिया। कहाँ कहाँ क्या सेटअप चेंज किया, वो सब तुम लोगों को मैं दिखाऊँगी आज। तो
तो गाइस तुम लोगों को लेकर मैं पहले इस टैंक के पास आ गई हूँ और इस टैंक पे मैं कौन कौन से fish set किया वो पहले तुम लोगों को दिखा दूँ। तो तुम लोग देख सकते हो दो फायर रेड है और एक एल्बिनो टाइगर oscar है और एक लेमन oscars है। और साथ में वो जो बड़ा वाला किसिंग गोरामी था ना उसको मैं यहाँ पे ही सेट किया। और पानी बहुत कम हो चुकी है। आ, फिर मैं पानी ऐड करने के लिए स्टोर किया है बाद में डाल दूँगी। तो गाइस और एक बात इस टैंक पे मैं, मैं ना आ, बस यही फ़िश रखूँगी इसलिए फाइनल सेट मैं यहाँ पे यही कर चुकी। तो गाइस ये जो बड़ा वाला टैंक था ना आ, तो इस टैंक पे मैं बाकी के जितने सारे oscars थे वो सारे oscars मैं यहाँ पे सेट किया क्योंकि आ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और Angel fish जितने सारे थे वो Angel fish भी मैं यहाँ पे ही रखी हूँ। और और कोई फ़िश मैं यहाँ पे नहीं रखूँगी। बाकी के सारे फ़िश और बाकी के जितने सारे फ़िश थे ये टैंक पे वो सब है मेरे पास। वो और वो फ़िश को मैं अलग जगह पे सेट करूँगी और वही दिखाने के लिए आज की वीडियो मैंने शूट करना शुरू किया।
और एक बात बता दूँ तुम लोगों को, ये जो टाइगर ऑस्कर है ना बड़ा वाला, ये मैंने नहीं खरीदी, ये मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट किए थे। और वो जो टैंक है जो मैं लेके आई थी उस टैंक के लिए, और तभी मैं कोई वीडियो नहीं बनाई, बाद में बोल दूँगी, इसलिए आ, कोई एक्स्ट्रा वीडियो नहीं बनाई। तो जो भी है। और एक फ़नी वाला बात कहूँ तुम लोगों को, ये जो देख रहे देख रहे हो ना ऑस्कर फ़िश, ये सारे इकट्ठे होके एक साइड रह जाते हैं और बाकी के जो सारे Angel fish होते हैं वो सारे इकट्ठे होके अदर साइड पे रह जाते हैं। बहुत ही फ़नी लगती है तभी, और बहुत ही सुंदर भी लगती है। और एक ज़रूरी बात बोलनी है तुम लोगों को, ये जो टैंक है इस टैंक पे मैं मौली की बेबीज़ हो गई है, बहुत सारे हो गई है, तो उस बेबीज़ को मैं रखी हूँ, थोड़ा सा बड़े हो जाए फिर मैं तुम लोगों को दिखा दूँगी, ठीक है। तो अभी चलती हूँ ऊपर वाला सेट को दिखाने के लिए। चलो गाइस, और इस वीडियो की सबसे मेन टॉपिक है वो सेट, तो चलो गाइस देर न करके उधर चलते हैं। तो गाइस तुम लोगों को लेकर मैं छत के ऊपर आ गई हूँ और सेटअप तो तुम लोगों को ऑब्वियसली दिखाऊंगी, लेकिन उसके पहले ये जो गुलाब दिख रही हो ना गाइस, अगले दिन जब सरस्वती पूजा थी तो इस फूल को ही मैं माथे पे लगा के गई थी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है ये फूल, तुम लोग देख सकते हो। तो गाइस दिखा दी, अभी तुम लोगों को सेटअप दिखानी है, तो चलो। तो गाइस ये जो देख रहे हो ये ही मेरे नए सेटअप है और बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, ठीक है। अभी तक तो नहीं हुआ पूरा, तो ये जो प्रिंट प्रिंट देख रहे हो थ्री डी प्रिंट, ये ही ये मैं थोड़ी देर पहले लगा के गई थी, ठीक है। और सभी कैरेट पे मैं अभी तक फ़िश नहीं डाली हूँ, लेकिन आ, कुछ कुछ कैरेट पे मैं डाल चुकी हूँ फ़िश, ठीक है। तो तुम लोगों को पहले दिखा दूँ, ये जो देख रहे हो ये गाप्पी फ़िश है और ये यहाँ पे मैं मौली फ़िश, सभी मौली फ़िश को रखी हूँ। शायद तुम लोग ठीक से नहीं देख पा रही थी। तो गाइस अभी देखो ये जो कार्प फ़िश थी आ, बड़े बड़े वाला एक्वेरियम पे, उस टैंक की फ़िश को मैं यहाँ पे सेट किया और ये जो देख रहे हो सभी मौली को यहाँ पे मैं सेट किया। और और यहाँ पे अभी तो खाली है, लेकिन यहाँ पे फ़िश आएंगी बहुत ही जल्दी। और यहाँ पे और भी सारे चीज़ रखनी है और सेटअप भी पूरा करनी है। गाइस वो देखो एरोप्लेन जा रही है और मेरे माथे के ऊपर से, देखो कितना बड़ा एरोप्लेन है। अभी तक भी मैं छोटी हूँ क्योंकि जब भी एरोप्लेन जाती है तब मैं ऊपर चले जाती हूँ एरोप्लेन <laughs> देखने के लिए।
तो जो भी है हाँ अगर मेरी सेटअप तुम लोगों को अच्छी लगी तो कमेंट करके बताना। और पूरा सेटअप होने के बाद और भी अपडेट आएँगे, ठीक है।
वीडियो को ख़त्म करना चाहती हूँ और कुछ दिखाना नहीं नहीं है, इसलिए मैं वीडियो को फालतू में बड़ा नहीं करना चाहती। आप लोगों की सरस्वती पूजा कैसी कटी और कहाँ कहाँ पे आप लोग घूमने गए, सब बताना मेरे कमेंट पे। तो बाय।